Ulta chasma में दर्शकों आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ राशिद ज़हीर। मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी को कहिए या Jyotiraditya Scindia साहब को कहिए, उनके साथी एक एक करके जो साथ गए थे, Congress की सरकार को तोड़ करके साथ गए थे, अब वो वापस Congress में आना शुरू हो चुके हैं। सुरजेवाला जो हैं उनके प्रवक्ता और वहाँ के प्रभारी भी हैं, अभी एक प्रोग्राम के अंदर कह रहे थे कि रोज़ाना लाइन लगी हुई है। जो भारतीय जनता पार्टी के अंदर लोग गए हैं और उनके नेता भी वो धीरे धीरे Congress में आ रहे हैं, चूंकि हवा बदल रही है मध्य प्रदेश की। बड़ी खबर बताता हूं कि Jyotiraditya Scindia के साथी समर्थक और बड़े मजबूत अपनी विधानसभा में, अपने एरिया में वो छोड़ करके Congress की तरफ आ रहे हैं। आपकी स्क्रीन पर खबर है कि एमपी चुनाव, Jyotiraditya Scindia को तगड़ा झटका, माधवराव सिंधिया के दोस्त रहे प्रमोद टंडन ने Congress में की वापसी। अखबार क्या लिखता है, ये तस्वीर देख लीजिए, इनकी तस्वीर है और उन्होंने, मैं इनका बयान सुन रहा था, कह रहे थे कि उनकी राजनीति ऊपर है, उनकी प्राथमिकताएं बदल गई हैं, मेरी प्राथमिकताएं कुछ और हैं। अखबार लिखता है दर्शकों के एमपी में Jyotiraditya Scindia के साथ बीजेपी में आए उनके समर्थक अब घर वापसी कर रहे हैं। दो दर्जन से अधिक नेताओं ने अब तक Congress में वापसी की है। अब इंदौर में उनको बड़ा झटका लगा है। सोमवार को सिंधिया के करीबी प्रमोद टंडन ने बीजेपी से इस्तीफा दे दिया। कयास लगाए जा रहे हैं कि वो Congress में शामिल हैं। टंडन ने बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा को पत्र लिखकर अपना इस्तीफा दे दिया। राज्य कार्यकारिणी से भी उन्होंने इस्तीफा दे दिया है। बड़े मजबूत कहे जाते हैं अपने एरिया में। अखबार लिखता है कि इस्तीफे के बाद इंदौर शहर के Congress अध्यक्ष सुरजीत सिंह चड्ढा और कार्यवाहक अध्यक्ष गोलू अग्निहोत्री प्रमोद टंडन के घर उनके स्वागत करने पहुंचे। साथ ही Congress में शामिल होने का न्योता भी दिया। इस दौरान टंडन ने कहा कि मैं माधवराव सिंधिया का साथी रहा हूं। जब मैं Jyotiraditya Scindia के साथ बीजेपी में शामिल हुआ तो हमारे बीच बहुत स्नेह और एकजुटता थी। अब Jyotiraditya Scindia की प्राथमिकता बदल गई है, जैसा कि मैंने आपसे कहा। अब आज इत्तेफाक से एक फोटो भी वायरल हुआ, Sonia Gandhi के बराबर में Jyotiraditya Scindia बैठे हैं। लगता यह है, लोगों ने कहा, हमारी तरफ से कोई इसकी पुष्टि नहीं की जा रही है कि अब उनका भी मन घुटने लगा है, वो भी शायद वापसी कर सकते हैं। लेकिन अब तो बहुत देर हो चुकी है, बहुत दूर आगे निकल चुके हैं। मुंह से शब्द वो निकल चुके हैं उस परिवार के बारे में, उस पार्टी के बारे में, जिस पार्टी ने उनको भी, उनके फादर को भी, उनके घर खानदान को भी बहुत ज़्यादा पद देने के साथ साथ इज्जत देने का काम किया था। और जिस तरह से कोविड के टाइम में आपको याद होगा दर्शकों, सरकार को गिरा करके एक पद पा लेना, ये कौन सा बड़ा काम था। लेकिन बहरहाल वहाँ पर स्थिति यह है कि उनके साथ जो लोग गए थे, मैंने पहले भी बताया आपको, एक समंदर साहब हैं, क्या नाम था उनका, आठ सौ और बारह सौ गाड़ी लेकर के वो भोपाल पहुंचे थे।
अखबार लिखता है कि उन्होंने कहा, जो छोड़कर गए हैं, उन्होंने कहा कि छः महीने से सिंधिया ने बात नहीं की, मैं जीपी बीजेपी के अहंकार और तानाशाही के कारण इस्तीफा दे रहा हूं। उन्होंने कहा राज्य के प्रति कमलनाथ के सच्चे समर्पण को देखते हुए कांग्रेस में शामिल होने जा रहा हूं। उन्होंने कहा कि कमलनाथ 23 सितंबर को इंदौर आने वाले हैं, उसी दिन वो औपचारिक रूप से फिर से कांग्रेस की सदस्यता ग्रहण कर लेंगे। आगे लिखता है एक बार के गौरतलब है सिंधिया समर्थकों का लगातार बीजेपी से मोह भंग हो रहा है। ये सभी लोग चुनाव से पहले बीजेपी छोड़कर कांग्रेस में शामिल हो रहे हैं। ये बीजेपी के लिए बड़ा झटका माना जा रहा है। आगे अखबार ये भी लिख देता, वही मैंने आपको बताया, 22 विधायकों के साथ ये जो है उलटफेर करके सरकार बना ली थी। तो बीजेपी के लिए इसको झटका कहें। और बाकी जो वह नेता हैं दर्शकों, वो मैं आपको बता दूं कि विधायक भी और जो पार्टी के मजबूत नेता थे वो भी कांग्रेस में वापसी कर रहे हैं। कमलनाथ के बारे में वैसे भी थोड़ा सा ये सर्वे आने शुरू हो गए कि मध्य प्रदेश में शिवराज जी की सरकार जा रही है और एंटी इनकम्बेंसी जाहिर सी बात है अट्ठारह बीस साल की है। अट्ठारह बीस साल में तो पता नहीं था, लेकिन अब साढ़े चार सौ रुपये का सिलेंडर कर दिया है। लोगों ने यही कहा कि साढ़े चार सौ का सिलेंडर अब दो महीने के लिए क्यों किया? लोगों का कहना है, महिलाओं का कहना है। और मध्य प्रदेश के बारे में दर्शकों मैं आपको बता दूं कि एक रोज़ का बलात्कार वहां होता है। सुरजेवाला एक प्रवक्ता जो हैं, जो वहां के प्रभारी हैं, कांग्रेस की तरफ से एक, एक टीवी प्रोग्राम में बता रहे थे। ये हालात हैं मध्य प्रदेश के। महिलाओं पर जो जुल्म सितम है, जो उत्पीड़न है, वो ज़्यादा बढ़ रहा है। आदिवासियों की हालत आपको मालूम है। तो इस बार एंटी इनकम्बेंसी मानिए कमलनाथ के पूरा जोर। और दूसरी बात, लोगों का दम घुटने लगा है भारतीय जनता पार्टी में, खास करके सिंधिया के समर्थकों का, क्योंकि उनको भी वो स्पेस नहीं मिल पा रहा है। आपको खबर कैसी लगी अपनी राय कमेंट्स बॉक्स में जरूर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। नेक्स्ट टाइम मैं किसी खबर के साथ आता हूं दर्शकों। जय हिंद।